हेलो फ्रेंड्स, हमारी दो लाइव क्लासेस होती हैं। एक आपकी लाइव क्लास होती है सिक्स पी एम में और या फिर सेवन पी एम में भी होती है, ठीक है। सिक्स पी एम और सेवन पी एम के बीच में होती है, वहाँ पर आप लाइव आया करिए, ठीक है। वहाँ पर हम कटिंग टूल के एम सी क्यू करा रहे हैं। दूसरी लाइव क्लास उसी दिन जैसा कि इस समय हम करा रहे हैं, वो लाइव क्लास आपकी होती है नाइट में टेन पी एम के आसपास में, ठीक है। तो दो लाइव क्लास आपकी डेली होती है, सिक्स पी एम और टेन पी एम। दोनों लाइव क्लास में टेक्निकल क्वेश्चन हम लोग अलग अलग चैप्टर के डिस्कस करते हैं। जो इस क्ला-, इस लाइव क्लास में हम डेली जो टेन पी एम में डिस्कस करेंगे वो हम लाइव टेस्ट के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। जो आज लाइव टेस्ट हुआ था हमारा नाइन पी एम में, तो उसका रिजल्ट भी आप लोगों को मिल गया होगा। और अब इस वीडियो में हम बताएंगे उस क्वेश्चन के क्या-क्या राइट आंसर है और आपने क्या लगाया है वो भी आपको याद होगा, ठीक है। चलिए हम देख लेते हैं क्या-क्या हमारे राइट आंसर थे। तो आज के लाइव टेस्ट में हमारे टोटल तेरह क्वेश्चन थे और पाँच मिनट का टाइम दिया गया था। अगर आप लाइव टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ से आप लाइव टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। वन मंथ का ज्वाइन करना चाहते हैं, जितने मंथ, अगर आप थ्री मंथ का ज्वाइन करते हैं तो आपको काफ़ी कुछ बेनिफिट मिलेगा और आप वो खुद देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके, ठीक है। चलिए देख लेते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या था, कॉटर किस प्रकार का Fastener है, तो आपको आंसर बताना था, ठीक है। अच्छा, अगर किसी को पीडीएफ वगैरह चाहिए, नोट्स वगैरह, बहुत सारी मतलब बुक है, आ, आपके पास अगर नहीं है, बुक की पीडीएफ है, नोट्स है वगैरह, कुछ भी किसी भी ट्रेड से अगर आप हैं तो आप हमारे number one ITI Fighter Telegram पर सर्च कीजिए, आप उस पर आपके सामने एक आ जाएगा वहाँ पर, तो उस पर क्लिक करिए तो वहाँ पर सारी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, बहुत फ्री ऑफ कॉस्ट सारी पीडीएफ वहाँ पर पड़ी हुई है। तो आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कीजिए, number one ITI Fighter search कीजिए, वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो कॉटर किस प्रकार का Fastener आपको यहाँ पे बताना था, तो कॉटर हमारा यहाँ पे अस्थायी Fastener जिसे हम बोलते हैं टेम्परेरी फास्टनिंग, ठीक है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में हम कटर और इसकी वाशर सारे कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो आज हमारा यहाँ पे मेन उद्देश्य है Fastener के बारे में बताना। देखिए फास्टनिंग जो होती है तीन प्रकार से करते हैं, और Fastener क्या और कौन-कौन सा टेम्परेरी, कौन-कौन से प्रकार की फास्टनिंग होती है, से, सेमी परमानेंट, टेम्परेरी और परमानेंट, ठीक है। परमानेंट फास्टिंग में क्या होता है फ्रेंड्स, इसे हिंदी में बोलते हैं स्थायी फ-, फास्टिंग, ठीक है। इसमें क्या होता है हमारा, आ, जैसे हमने वेल्डिंग कर दिया, तो वेल्डिंग कर दिया किसी जॉब को, आ, व-, कोई हमारे दो पाइप हैं, ठीक है, उनको अगर हम वेल्डिंग के माध्यम से दोनों पाइपों को आपस में जोड़ दिया है तो फिर क्या होगा, या कोई प्लेट है, ठीक है, ये प्लेट है और एक दूसरी प्लेट ये है, इसको हमने वेल्डिंग के माध्यम से जोड़ दिया तो फिर क्या होता है कि इसमें जब हम अगर वेल्डिंग जो हमने किया अगर उसको हटाना है तो फिर हमारा जो, जो हमारा वर्क पीस है वो ख़राब हो जाता है। कहने का मतलब है परमानेंट फास्टनिंग या स्थायी फास्टनिंग में क्या होता है, हमारा जॉब और जो हमारा फास्टनर है दोनों ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से परमानेंट फास्ट परमानेंट फास्टनिंग के दो एग्जाम्पल है, ब्रेजिंग और वेल्डिंग। तो ये हमारी परमानेंट फास्टनिंग के अंतर्गत आती है। ये क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम में बिल्कुल यहाँ से पूछा जाता है। टेम्परेरी फास्टनिंग क्या होती है? टेम्परेरी टेम्परेरी फास्टनिंग को हम हिंदी में बोलते हैं अस्थायी फास्टनिंग। अस्थायी फास्टनिंग का मतलब ये होता है कि मतलब जैसे हमने कोई सीट है, ठीक है, और या कोई जॉब है उसमें हमने थ्रेड काटा हुआ है, ठीक है, उस जॉब में मतलब ड्रिल कर या फिर उस पर रीमिंग किया, फिर हमने टैपिंग किया और उस पर हमने होल बना लिया, ठीक है। अब इसके बाद हमने क्या किया, उस पर हमने उस पर क्या किया, फास्टनर यूज किया, जैसे हमने बोल्ट का यूज किया, ठीक है। तो होता क्या है कि अगर हम अस्थायी फास्टनिंग कर रहे हैं, इसे हम बोलते हैं अस्थायी फास्टनिंग, मतलब नट बोल्ट क्या है हमारे अस्थायी फास्टनर। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर जो हमने बोल्ट लगा दिया है इसमें, इस जॉब में हमने जो बोल्ट लगा दिया है नट और बोल्ट के माध्यम से, इसको जो हमने वर्क और जो भी क्लैंप है उनके माध्यम से हमने इसको बना दिया है। जैसे कोई एक और वर्क पीस है तो उस वर्क पीस, दोनों वर्क पीस को अगर आपस में जोड़ना है तो इसमें भी आपका होल होगा, तो उन दोनों एक होल में उसमें बोल्ट डाल के और एक तरफ से वाशर वगैरह और फिर उसमें नट लगा के उसको टाइट कर लेंगे, है ना। तो फिर क्या होगा, आ, इसको हम बोल्ट को भी ओपन कर लेंगे और नट को भी ओपन कर लेंगे। तो कहने का मतलब ना हमारा जॉब खरा ख़राब हुआ ना ही हमारा बोल्ट ख़राब हुआ। बोल्ट क्या हमारा फास्टनर है, जॉब क्या हमारी जॉब है या फिर कोई मशीनिंग है, ठीक है। कोई मशीन है हमारी, उसमें अगर हमारा फास्टनर लगा हुआ है, नट बोल्ट लगा हुआ, तो अगर ख़राब हुआ गया तो उसे हम आसानी से ओपन कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पे क्या है कि जब भी हमारा फास्टनर ख़राब हो जाता है, ठीक है, तो अगर हमारा टेम्परेरी फास्टनिंग में हमारा जॉब ख़राब हो जाता है तो कोई भी हमें क्षति प्राप्त क्षति नहीं होती है, ठीक है, ना ही जॉब में ना ही फास्टनर। तो आपको समझ में आ गया होगा। सेमी परमानेंट में आपको एग्जांपल देते हैं। जैसे आपने घर में चाकू देखा होगा तो चाकू में आपका जो हैंडल होता है उसमें आपका रिवेट लगा होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ लोगों को पता होता है कि रिवेट कहते हैं कि स्थायी में आता है, कुछ लोग अस्थायी में लगाते हैं, कंफ्यूज रहते हैं। देखिए रिवेट जो है हमारा वो सेमी परमानेंट में आता है, मतलब अर्ध स्थायी में आता है। कैसे? देखिए जो हमारी चाकू है जिसमें हैंडल होता है, हैंडल में हमारा देखिएगा किसी किसी में आप देख रहे हैं, अगर हैंडल हमारा लकड़ी का है तो उसमें एक रिवेट लगा होता है, रिवेट छोटा सा होता है, ठीक है। तो उस रिवेट को अगर हमने उसमें लगा दिया और रिवेट को अगर हम हटा हटाएंगे तो रिवेट हमारा ख़राब हो जाएगा, लेकिन जो हमारा जो हमारा हैंडल है वो हमारा ख़राब नहीं होगा। कहने का मतलब है कि अर्ध स्थायी फास्टनिंग में हमारा जॉब नहीं ख़राब होता है, जो फास्टनर है फास्टनर हमारा ख़राब हो जाता है। मतलब अगर हम रिवेट को अगर इसमें हमने हैमर के द्वारा उसको कूट पीट के उसको लगा दिया बढ़िया से चाकू में, ठीक है, तो अब क्या है कि अगर अब उसको दोबारा निकालना है, हमारा रिवेट ख़राब हो गया, उसको निकालेंगे तो हमारा रिवेट ख़राब हो जाएगा और यहाँ पे।
जॉब हमारा सही रहेगा। अगर यहीं पे हम नट बोल्ट अगर कहीं पे लगाते हैं तो नट बोल्ट लगा देंगे, फिर नट बोल्ट ओपन भी कर सकते हैं, तो वो फिर हमारा ना ही जॉब ख़राब हुआ ना ही हमारा नट बोल्ट ख़राब हुआ, है ना। तो वहाँ पर फिर हमारा अस्थायी फास्टनिंग आती। अगर हमने यहीं पर कहीं वेल्डिंग कर दिया है, वेल्डिंग करने में क्या होता है, वेल्डिंग कर दिया और फिर इसके बाद जब हम अगर हटाते हैं तो फिर हमारा क्या है कि जो हमारा जॉब है और जो मशीन है वो दोनों फिर हमारे वहाँ पर मतलब ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझनी। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा परमानेंट फास्टिंग, ठीक है, सॉरी अस्थायी फास्टिंग। अस्थायी का मतलब क्या होता है, टेम्परेरी फास्टिंग, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा कि कॉटर किसके अंतर्गत आता है, टेम्परेरी फास्टिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या पूछा गया कि किस प्रकार का फास्टनर है। तो की हमारा बताइए आपको क्या राइट आंसर लग रहा है, आप कमेंट कर सकते हैं। तो की किस प्रकार का फास्टनर है, तो की हमारा टेम्परेरी फास्टनिंग है, ठीक है। आपको पता होगा कि जैसे पुली है और हमारा जो सॉफ्ट है, अगर हमें पुली को मूवमेंट कराना है सॉफ्ट के साथ में तो हम की का प्रयोग करते हैं, और की को अगर हम हटाना है तो की हटा लेंगे, लेकिन ना ही हमारी सॉफ्ट ख़राब होगी ना ही हमारी पुली ख़राब होगी, ठीक है। तो की का प्रयोग कहाँ करते हैं हमने आपको बता दिया। और की हमारी किस प्रकार की फास्टनर है, वो हमारी टेम्परेरी फास्टनिंग, हिंदी में बोलें तो अस्थायी फास्टनिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इस प्रकार की विधि में जॉब को कोई नुकसान नहीं होता है जबकि फास्टनर खुद खराब हो जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस प्रकार की बताना था आपको, इस प्रकार की विधि में जॉब को कोई नुकसान नहीं होता है जबकि फास्टनर खुद खराब हो जाता है। तो हमने एग्जांपल दिया था कि हमारा जो चाकू है, चाकू में जो हमारा ये लकड़ी का बना होता है उसमें एक रिवेट लगा होता है। अगर रिवेट को, रिवेट को हमने हैमर द्वारा कूट पीट के हमने उसमें लगा दिया और इसके बाद जब अगर हैंडल ढीला हो गया, ये रिवेट ढीला हो गया, तो फिर हम रिवेट को जब हम निकालते हैं, ठीक है, तो रिवेट को निकालने वो हमें खरा, ख़राब हुआ मिलता है, क्योंकि हमने उसको हैमर से इतना कूट पीट के उसको ठोंक दिया था, यहाँ पे बराबर कर दिया था लकड़ी के समांतर, ताकि हमारे कोई भी चोट ना लग सके। मतलब जब हम हैंडल को पकड़ रहे हो चाकू को तो वहाँ पर हमारे हाथ में ना लगे, इसलिए उसके हेड को बिल्कुल बैठा दिया जाता है। अब अगर हम रिवेट को बाहर निकालेंगे तो रिवेट हमारा ख़राब हुआ मिलेगा, लेकिन जॉब हमारा सही रहेगा। जॉब मतलब हमारा जो हैंडल है वो सही रहेगा। तो इसी में हमने कहा कि जॉब को कोई नुकसान नहीं होता, मतलब हैंडल को कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन फास्टनर क्या होगा हमारा ख़राब हो जाता है। तो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, तो हमारा कौन सा हो जाएगा, सेमी परमानेंट, मतलब कि अर्धस्थायी फास्टनिंग, ठीक है। इसके अंतर्गत हमारी कौन सा आता है, रिवेट आता है, ठीक है, रिवेट और शोल्डर, ठीक है, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। रिवेट किस प्रकार का फास्टनर है आपको बताना था। रिवेट किस प्रकार फास्टनर, अभी हमने बताया सेमी परमानेंट, सॉरी अभी अर्धस्थायी परमानेंट जिसे हम बोलते हैं, हाँ सही बताया, सेमी परमानेंट, हिंदी में बोलते हैं तो अर्धस्थायी सेमी परमानेंट को, ठीक है, सेमी परमानेंट फास्टिंग। और यहाँ पर हमने बताया कि रिवेट किस प्रकार फास्टनर है, हमने बताया कि रिवेट है उसको हमने हैमर से तो कूट पीट के लगा दिया, रिवेट को बाहर निकालेंगे तो रिवेट हमारा खराब हुआ मिलता है और हमारा जो जॉब है वो सही रहता है। इस वजह से हमारा रिवेट क्या है, अर्धस्थायी के अंतर्गत आता है। जिन लोगों को कन्फ्यूजन रहती है कि परमानेंट फास्टिंग है, परमानेंट नहीं है, रिवेट हमारा अर्धस्थायी है। क्यों? क्योंकि हमने बताया कि अब अब इतनी बार रिपीट कर दिया, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है, क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर।
बोल्ट या नट किस प्रकार का फास्टनर है? पूछा ऑप्शन है आपके पास semi permanent fastening, temporary fastening, permanent fastening, none of these. तो बोल्ट या नट हमारा किस प्रकार का फास्टनर है? ये हमारा टेम्परेरी फास्टनिंग, ठीक है, अस्थायी फास्टनिंग। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? मतलब बोल्ट और नट को ओपन कर सकते हैं, कोई हमारा जॉब है उसमें आ, या कोई मशीन है हमने उस पर नट बोल्ट लगा दिया है, ठीक है। अब मान लो आ, कुछ गड़बड़ी हो जाती कुछ भी है तो हम उस नट बोल्ट को खोल सकते हैं, है ना। तो जहाँ पर भी चीज़ों को खोलने पर हमें वो चीज़ें ख़राब ना मिलें तो वो हमारी कहलाती अस्थायी फास्टनिंग। आपको समझ में आ गया होगा कि हमारा ना ही नट बोल्ट ख़राब हो रहा है, ना ही जॉब ख़राब हो रहा है, या फिर ना ही मशीन ख़राब हो रही, तो वो हमारी कहलाती है टेम्परेरी फास्टनिंग, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मतलब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। निम्न से किस फास्टनर में थ्रेड अंदर कटी होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि किस फास्टनर में थ्रेड अंदर अंदर कटी होती है। तो नट जो होता है उसमें हमारी अंदरूनी थ्रेड कटी होती है, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा ए हो जाएगा। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। नट मुख्यतः बना होता है mild steel, cast and high high speed steel, tool steel. तो नट हमारा मुख्यतः हमारा माइल्ड स्टील का बना होता है। राइट आंसर हमारा यहाँ पे ए ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया, स्टड किस प्रकार का फास्टनर है? Semi permanent, temporary fastening, permanent fastening, none of these. तो स्टड हमारा किस प्रकार का फास्टनर है बताइए फ्रेंड्स कमेंट करके। तो स्टड हमारा भी हमारा टेम्परेरी फास्टनिंग मतलब अस्थायी फास्टनिंग। तो हमारा न, जो हमारा नट है, बोल्ट है और ये हमारे क्या अस्थायी, हिंदी इंग्लिश में बोले टेम्परेरी फास्टनिंग, ठीक, अस्थायी फास्टनिंग हमारे स्टड, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जाए, अच्छा स्टेट क्या है, ये भी माइंड में आ रहा होगा। स्टेट क्या है ना, स्टेट क्या होता है, एक रॉड होती है और रॉड दोनों सिरों पर थ्रेड कटी होती है, बाहरी थ्रेड कटी होती है, ठीक है, दोनों सिरों पे बाहरी थ्रेड कटी होती है। तो ऐसे बेलनाकार जो बेलनाकार रॉड जिस पे दोनों तरफ थ्रेड कटी होती है उसे हम स्टड बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया। तो हमारा स्टड क्या राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा टेम्परेरी फास्टिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले देख लेते हैं क्या पूछा गया, किस फास्टनर के थ्रेड दोनों सिरों पर थ्रेड कटी होती है। तो बताना था किस फास्टनर में थ्रेड दोनों सिरों पर कटी होती है, nut, bolt, stud, B and C. बताइए राइट आंसर क्या होगा, किस फास्टनर में थ्रेड दोनों सिरों पर कटी होती है। तो अभी हमने बताया स्टड जो होता है, स्टड में दोनों सिरों पर, स्टड में दोनों सिरों पर हमारी थ्रेड कटी होती है, ठीक है फ्रेंड्स। जबकि जबकि जो हमारा बोल्ट होता है उसमें केवल एक सिरे पर थ्रेड कटी होती है। ये हमारा स्टड है, हमने स्टड का यहाँ पे थोड़ा सा एग्जांपल यहाँ पे समझाने की कोशिश किया, ऐसा कुछ होता नहीं, वो आप एग्जाम बुक में देखोगे स्टड में दोनों तरफ थ्रेड कटी होती है। किसी भी बेलनाकार रॉड पर अगर दोनों तरफ थ्रेड कटी होती है वो हमारा स्टड कहलाता है। अगर एक थ्रेड एक तरफ थ्रेड कटी है, मतलब जैसे बाहरी थ्रेड कटी हुई है केवल एक तरफ, इस तरफ हमारा हेड है तो उसे हम बोलते हैं बोल्ट बोलते हैं, ठीक है। तो आप ये भी समझते होंगे कि बोल्ट में एक तरफ थ्रेड कटी होती है, स्टड में दोनों तरफ, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर की बात करते हैं तो किस किस फास्टनर में थ्रेड दोनों सिरों पर कटी होती है? स्टड। राइट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। ब्रेजिंग किस प्रकार का फास्टनर है? बहुत अच्छा क्वेश्चन को बहुत ही पूछा जाने वाला क्वेश्चन है हर एग्जाम में। तो ब्रेजिंग किस प्रकार का फास्टनर, राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो ब्रेजिंग हमारा परमानेंट फास्टनिंग है, मतलब कि स्थायी फास्टनिंग है। मतलब ये जब भी हम आ, किसी भी पार्टों को खोलते या अलग करते समय अगर इस फास्ट जब हम ब्रेजिंग कर देंगे तो उस समय क्या होता है कि अगर हम पार्टों को खोलेंगे या अलग करते समय फास्टनर स्वयं खराब हो जाते हैं, मतलब फास्टनर भी खराब हो जाएगा, हमारा जो पार्ट है वो भी हमारा ख़राब हुआ मिलता है, ठीक है। तो इसी वजह से हम यहाँ पे वेल्ड, इसका एग्जांपल क्या क्या है, यहाँ पे इसका एग्जांपल एक ब्रेजिंग है और एक हमारा वेल्डिंग है। तो ये भी बहुत ही एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोल्डर किस प्रकार का फास्टनर है, बताना है आपको क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर। तो शोल्डर हमने बताया था रिवेट और शोल्डर हमारे किसके अंतर्गत आते हैं, सेमी परमानेंट अर्ध स्थायी फास्टनिंग के अंतर्गत हमारे शोल्डर आता है और रिवेट भी आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जिस विधि द्वारा जिस विधि द्वारा पार्टों को जोड़ा या बांधा जाता है उसे फास्टनिंग कहते हैं, बिल्कुल सही। यह कितने प्रकार की होती है, मतलब फास्टनिंग कितने प्रकार की होती है, हमने बताया था स्टार्टिंग में तीन प्रकार की होती है, temporary fastening, semi permanent fastening और परमानेंट फास्टिंग, ठीक, तीन प्रकार की हमारी फास्टिंग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर बताना है, निम्न में से किस फास्टनर में थ्रेड बाहर कटी होती है, बताना है निम्न में से किस थ्रेड में, किस फास्टनर में थ्रेड बाहर कटी होती है, बताइए फ्रेंड्स। तो किस फास्टनर में थ्रेड बाहर कटी होती है, बोल्ट, ठीक है। और यहाँ पे स्टड में भी, यहाँ पे जो हमारा स्टड होता है इसमें भी हमारी बाहरी थ्रेड कटी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे हमारा दोनों हो गए, यहाँ पे बी एंड सी। तो पूछा क्या जा रहा है, किस फास्टनर में थ्रेड बाहर कटी होती है, तो हमारा जो बोल्ट होता है उसमें भी हमारी बाहर थ्रेड कटी होती है और स्टड में भी बाहर थ्रेड कटी होती है ना। तो राइट आंसर क्या होगा, बी एंड सी, ठीक। चलिए आज की लाइव क्लास में बस इतना ही, कल इससे और टफ क्वेश्चन हम लोग करेंगे क्योंकि अभी हमारा फास्टनर चैप्टर चालू हुआ है। तो हर एक क्वेश्चन को, चाहे वो सिंपल हो चाहे टफ, हर क्वेश्चन को कराना हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि अगर आप बहुत सारे ऐसे मेंबर होते हैं जो आ, उनको थ्योरी बहुत आ रही होती है या बहुत ही वीक होते हैं, दोनों तरह दोनों तरह के यहाँ पे हमारे लाइव टेस्ट में ज्वाइन किए हुए हैं। तो अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप भी कर सकते हैं। तो लाइव क्लास कैसी लगी वीडियो को लाइक करके बताइएगा, कमेंट कर दीजिएगा, और कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने व्हाट्सअप नंबर दे रखा है, लाइव टेस्ट की लिंक हमने भी दे रखा है, वहाँ से भी आप लिंक करके पेमेंट के माध्यम से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके हमें जरूर फीडबैक दीजिएगा, जिससे कि हम डेली लाइव क्लास आपके लिए लाएँ। तो कल हमारी लाइव क्लास ज़रूर ज्वाइन कीजिए। कल लाइव क्लास हमारी होगी सिक्स पी एम में, इसके बाद हमारी नाइट पे होगी, फिर वो हमारी टेन पी एम में होगी। चलिए बाय बाय, फिर मिलते हैं। Good night, okay, take care, अपना ख्याल रखें।